नमस्कार दोस्तों, इस वीडियो में हम लोग Discovery of India का चैप्टर गांव का स्वराज और शुक्र-नीति-सार का स्टडी करेंगे। Discovery of India Pandit Jawaharlal Nehru ने लिखा और यह कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स की तैयारी करने वाले या किसी भी पठन पाठन में रुचि रखने वाले लोगों के लिए बहुत ही इंटरेस्टिंग बुक है। इसमें पूरे हिंदुस्तान की शुरू से लेकर के आज तक की कहानी, नेहरू जी के समय तक की कहानी उपलब्ध है। तो आज इसी में हम लोग इस पाठ को पढ़ेंगे, गांव का स्वराज और शुक्र-नीति-सार। दसवीं सदी की एक पुरानी किताब है जिससे कि शुक्र-नीति-सार क्या है। दसवीं सदी की एक पुरानी किताब है जिससे कि तुर्की और अफगान हमलों से कबल की हिंदुस्तान की राजनीति व्यवस्था का चित्र मिलता है। यह है शुक्राचार्य का नीति सार। इसमें केंद्रीय शासन के और शहर और गांव की जिंदगी के संगठन का बयान मिलता है। साथ ही राज राजा, राजसभा और बहुत से सरकारी महकमों के भी बयान हैं। गांव की पंचायत या चुनी हुई प्रतिनिधि सभा के न्याय और व्यवस्था दोनों ही के संबंध में बड़े अधिकार थे और इसके सदस्यों को राजा के अधिकारी बहुत ही आदर की नज़र से देखते थे। यही पंचायत जमीन को का जमीन का बांट करती थी और पैदावार का एक अंश कर के रूप में उगाहती थी और गांव की तरफ से सरकार का हिस्सा अदा किया करती थी। कई गांव पंचायतों के ऊपर एक बड़ी पंचायत हुआ करती थी जो उनकी निगरानी करती और ज़रूरत पड़ने पर उनके कामों में दखल भी दे सकती थी। कुछ पुराने शिलालेख हमें यह भी बताते हैं कि गांव पंचायतों के सदस्य किस तरह चुने जाते थे और उनमें क्या बातें गुण और दोष की समझी जाती थीं। अलग अलग समितियां बनाई जाती थीं जिनके लिए सालाना चुनाव होते थे और जिनमें कि औरतें हिस्सा ले सकती थीं। अच्छा आचरण न करने पर कोई भी सदस्य अपने पद से हटाया जा सकता था। सार्वजनिक रुपए पैसों का ठीक ठीक हिसाब न दे सकने पर कोई भी सदस्य अयोग्य ठहराया जा सकता था और अलग किया जा सकता था।
रियायत रोकने के लिए बनाए गए एक दिलचस्प नियम का बयान मिलता है। सार्वजनिक पदों पर इन सदस्यों के निकट संबंधियों की नियुक्ति नहीं हो सकती थी, अर्थात कोई रियायत का इस्तेमाल नहीं कर सकता था। इन गांव पंचायतों को अपना आज़ादियों का बड़ा ख्याल रहता था और यह नियम बना हुआ था कि जब तक राजाज्ञा न मिली हो कोई भी सिपाही गांव में दाखिल नहीं हो सकता था। अगर किसी पदाधिकारी की शिकायत लोग करें तो नीति सार का कहना है कि राजा को अपने हुक्कामों की तरफदारी न करके अपनी रियाया की तरफदारी करनी चाहिए। अगर बहुत लोग शिकायत करें तो पदाधिकारी को बर्खास्त कर देना चाहिए, क्योंकि पद के मद से कौन उन्मत्त नहीं हो जाता। राजा का जनता के बहुमत के बमुजिब काम करने का कर्तव्य बताया गया था। लोकमत राजा के मुकाबले में ज़्यादा मजबूत होता था। जिस तरह की बहुत से जिस तरह की बहुत से तारों की बटी हुई रस्सी शेर को भी खींच लाती है। पदाधिकारियों की नियुक्ति करते वक्त चरित्र और योग्यता का ध्यान रखना चाहिए, जात या घराने का नहीं, और न वर्ण से न पुरखों द्वारा ब्राह्मणत्व का भाव उत्पन्न किया जा सकता है। बड़े कस्बों में बहुत से कारीगर अपने <clears throat> कारीगर और सौदागर बसते थे और उनके संघ या समितियां और महाजनों के संगठन हुआ करते थे। इनमें से हर एक अपने घरेलू मामलों के नियंत्रण में स्वतंत्र था। यह सब सूचनाएं बहुत अधूरी हैं, लेकिन इनसे और बहुत से और जरियों से पता चलता है कि शहरों और गांवों में मुकामी स्वराज की व्यापक व्यवस्था थी। मुकामी स्वराज था गांवों में, शहरों में। जब तक उसे अपना कर का हिस्सा अपना कर का हिस्सा मिलता रहे, केंद्रीय सरकार इसमें बहुत ही कम दखल देती थी। कानून में रिवाज पर बड़ा जोर दिया जाता था। रिवाज और रिवाज के जरिए कायम हकों में सियासी या फौजी ताकत शायद ही कभी दखल देती रही हो। शुरू में खेती की प्रथा की बुनियाद सहयोग या सारे गांव के मिलजुल कर काम करने पर थी। व्यक्तियों और घरानों के कुछ अधिकार थे और कुछ कर्तव्य भी थे और दोनों की हिफाजत रिवाजी कानून के जरिए होती थी। हिंदुस्तान में राजस्व धार्मिक बंधन के रूप में नहीं था। हिंदुस्तान की राजनीति के अनुसार अगर राजा अन्यायी या अत्याचारी हो तो उसके खिलाफ विद्रोह करने का अधिकार माना हुआ अधिकार था। दो हज़ार साल पहले चीनी फिलसूफ मेंसियस ने जो कहा था वह हिंदुस्तान पर भी लागू होता है। जबकि शासक अपनी प्रजा को घास और कूड़े की तरह समझे, तब प्रजा को उसे लुटेरे और दुश्मन की तरह समझना चाहिए। यहाँ राजकीय अधिकारों की सारी कल्पना यूरोप का सामंती कल्पना से जुदा थी, जिसमें कि राजा का अपने राज्य के सब लोगों और वस्तुओं पर अधिकार हासिल था। यह अधिकार वहाँ राजा अपने सामंतों, लॉर्डों और बैरनों को दे देता था और यह लोग राजभक्ति की प्रतिज्ञा करते थे। इस तरह अधिकार की एक सीढ़ी तैयार हो जाती थी। ज़मीन और उससे संबंध रखने वाले लोग सामंती लॉर्ड की और उसके ज़रिए राजा की प्रजा हो जाते थे। रोमन अधिकार की कल्पना की यह तरक्की शुदा शक्ल थी। हिंदुस्तान में इस तरह की कोई चीज़ नहीं थी। राजा को ज़मीन से कुछ कर उगाहने का हक था और कर उगाहने के इस हक को ही यह दूसरों को दे सकता था। हिंदुस्तान में किसान सामंतों का गुलाम नहीं होता था। ज़मीन की कोई कमी न थी, इसलिए किसान को बेदखल करने में कोई फ़ायदा भी न था। इस तरह हिंदुस्तान में ज़मींदारी की वैसी प्रथा न थी जैसी कि पश्चिम में थी। न किसान व्यक्तिगत रूप से अपनी ज़मीन का मालिक हुआ करता था। यह दोनों ख्याल बहुत बाद में अंग्रेज़ों के ज़रिए पेश हुए हैं और इनमें भयंकर नतीजे भी हुए हैं। विदेशियों की फतहयाबी के साथ साथ मुल्क में लड़ाइयाँ और तबाहियाँ आईं, विद्रोह हुए और द, उनका दमन हुआ और नए हाकिमों ने अपने हथियारों के ज़ोर पर भरोसा किया। मुल्क के रिवाजी कानून की बंदिशों को यह हाकिम अक्सर तोड़ सकते थे। इसके अहम नतीजे हुए और खुद मुख्तार गाँवों की आज़ादी में कमी आई और बाद में मालगुजारी की वसूलियाबी के तरीक़ों में बहुत सी तब्दीलियाँ पैदा हुईं। ताहम अफ़गान और मुग़ल हाकिमों ने इस बात का ख़ास ध्यान रखा कि पुराने रीति रिवाजों में दखल न दिया जाए और कोई बुनियादी अदल बदल न किए जाएँ और हिंदुस्तानी ज़िंदगी का समाजी और आर्थिक ढांचा पहले जैसा बना रहे। गयासुद्दीन तुगलक ने अपने हुक्कामों को इस बात की ख़ास हिदायतें दे रखी थीं कि रिवाजी और कानून की हिफाजत होनी चाहिए और रियासती मामलों को मज़हब से जो।
ज़ाती पसंद की चीज़ है, अलग रखना चाहिए, लेकिन ज़माने की गर्दिश और लड़ाइयों के कारण और इस वजह से कि सरकार में केंद्रीयता बढ़ती जा रही थी, रिवाजी कानून का लिहाज कम होता गया। फिर भी गाँवों की खुद मुख्तारी बनी रही। इसका टूटना अंग्रेजी हुकूमत में जाकर शुरू हुआ। Thank you for viewing. Have a nice day.